नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं crazy philosophy. मैं हूं आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद, और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं LGBT community के बारे में, जैसे कि हिंदी में आप लोग समलैंगिकता बोलते हैं या फिर lesbian, gay, bisexual and transgender, जो कि पूरे वर्ल्ड में कम्युनिटी है, इसके ऊपर बेसिकली बात करते हैं। तो आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए थे यार कि यार भाई इसके ऊपर वीडियो बनाओ कि यार what do you think about lesbian, gay, bisexual and transgender. तो मुझे लगा कि यार इसके ऊपर वीडियो बनानी चाहिए। वाई? क्योंकि इसके ऊपर कोई वीडियो बनाता नहीं है बेसिकली, जान रहे हो आप। बहुत सारे जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं या फिर जो पब्लिक स्पीकर्स हैं, डरते हैं लोग, क्योंकि यार अगर इसके ऊपर बात करेंगे तो लोग उनका मजाक उड़ाएंगे, कहीं तू तो गे नहीं है, कहीं कहीं तू तो लेस्बियन नहीं है, कहीं तू तो ट्रांसजेंडर नहीं है, कहीं तू तो बाइसेक्सुअल नहीं है। तो लोग अपने इमेज के लिए डरते हैं बात करने से। I don't give a damn about it कि यार आपकी ओपिनियन कुछ भी हो सकती है मुझे लेके। और देखो, प्रैक्टिकलिटी में और ओपिनियन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो आपने एक कहावत सुनी होगी कि your opinion of me doesn't define who am I. तो आपका ओपिनियन मुझे ये डिफाइन नहीं करता है कि मैं कौन हूँ या फिर मैं कैसा इंसान हूँ। बस अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं यार। तो दुनिया में ना, दुनिया की बात छोड़ते हैं यार, पहले देश की बात करते हैं, अपने कंट्री की बात करते हैं। अपने कंट्री में 25 लाख ऐसे लोग हैं जो डॉक्यूमेंटेड हैं, they are gay, they are lesbian. 25 lakh की अब पहले की कोई काउंटिंग थी, उसकी जनगणना है, अभी का पता नहीं है मुझे। तो 25 लाख लोग ऐसे हैं जो डॉक्यूमेंटेड हैं, बट ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको पता है कि यार वो गे हैं या फिर वो लेस्बियन हैं या फिर वो स्ट्रेट नहीं है, बट वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करने से या फिर लोगों के सामने रखने से डरते हैं, या फिर उनको लगता है अगर इस चीज़ को सामने रखा जाएगा उनकी फैमिली के सामने या फिर लोगों के सामने, तो लोग उन्हें एक्सेप्ट नहीं करेंगे, लोग उन्हें गालियाँ देंगे, लोग उन्हें डिच करेंगे या फिर कुछ और ही बोलेंगे, कुछ मतलब उनका मजाक उड़ाएंगे, ये सारी चीज़ें। ठीक है, तो इसके ऊपर बात करते हैं। पहले आप में से बहुत सारे लोगों को ऐसा हो सकता है कि पता ना हो, तो पहले मैं बता दूं आपको। देखो, लेस्बियन यानी कि वो ऐसी लड़कियां होती हैं जिनका इंटरेस्ट होता है लड़कियों में, जो अट्रैक्ट हो जाती हैं लड़कियों की ओर, उसे बोलते हैं लेस्बियन। गे यानी कि एक लड़का है और उसका इंटरेस्ट अगर लड़के की ओर ही है या फिर वो लड़के की ओर ही अट्रैक्ट होता है तो वो गे है। बाइसेक्सुअल यार यानी कि अगर एक लड़का है तो वो एक लड़के की ओर भी अट्रैक्ट हो रहा है और एक लड़की की ओर भी अट्रैक्ट हो रहा है, या अगर एक लड़की है वो लड़की की ओर भी अट्रैक्ट होती है और लड़के की ओर भी अट्रैक्ट होती है, वो है बाइसेक्सुअल। अब होते हैं यार हेटेरोसेक्सुअल, मतलब स्ट्रेट हैं, अगर लड़का है तो लड़की की ओर अट्रैक्ट हो रहा है और अगर एक लड़की है तो वो लड़के की ओर अट्रैक्ट होती है, तो वो है हेटेरोसेक्सुअल। अब देखो, दो चीज़ें होती है, एक ट्रांसजेंडर होता है, एक ट्रांससेक्सुअल होता है। ट्रांसजेंडर यानी कि अंदर से वो जो है वो मर्द है, लेकिन बाहर वो ऐसा, उसके हाव भाव ऐसे हैं, बिहेवियर उसका ऐसा है, बोलने का तरीका ऐसा है कि उसे लगता है कि वो सामने वाले इंसान को लगता है कि वो लड़की है, या फिर अगर वो अंदर से लड़की है और फिर बाहर से वो ऐसा बिहेव करती है कि उससे सबको लगता है कि यार एक लड़का है। और दूसरी चीज़ होती है यार ट्रांसजेंडर, ट्रांससेक्सुअल। ट्रांससेक्सुअल ये होता है कि यार मान लो अगर कोई लड़का है और वो सर्जरी करा के अगर वो लड़की बन जाता है, या फिर कोई लड़की है वो सर्जरी करा के लड़का बन जाता है, उसे बोलते हैं ट्रांससेक्सुअल। तो इन सभी चीज़ों के ऊपर ये इंट्रोडक्शन था आपकी जानकारी के लिए, और कुछ नहीं है। तो देखो, जो भी जो भी लोग हैं, चाहे वो लेस्बियन हैं, गे हैं, बाइसेक्सुअल हैं, ट्रांसजेंडर हैं, accept them as they are, right. अगर आप एक लेस्बियन हो या फिर आप एक गे हो, बाइसेक्सुअल हो, ट्रांसजेंडर हो, अपने आप को एक्सेप्ट करो। अपने आप को ये मत कहो कि आप एक गे हो आप या फिर आप एक लेस्बियन हो, एक्सेप्ट it. But उससे पहले भी आप एक इंसान हो, उससे पहले भी आप एक ह्यूमन बीइंग हो। हम सब एक पहले इंसान हैं, फिर जाके हम एक लड़का हैं, एक लड़की हैं, मामा हैं, ताऊ हैं, चाचा हैं, भाई हैं, बहन हैं, चाची हैं, जो भी हैं, राइट। तो पहले हम लोग इंसान हैं, तो पहले इंसान वाली चीज़ को एक्सेप्ट करो कि आप एक ह्यूमन बीइंग हो। तो इससे आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आता है कि यार आप एक क्रिएशन हो, एक ब्यूटीफुल क्रिएशन हो, आप क्रिएशन हो इस यूनिवर्स का। तो you are a human being for the very first. और मैं आपसे ये नहीं कहना चाहता हूँ कि किसी का मजाक मत उड़ाइए, क्योंकि मजाक उड़ाने से होता क्या है कि मेंटेलिटी जो है ना वो लोगों की दब जाती है। अगर मान लो कोई गे है, अगर उसका मजाक उड़ाया जाएगा या फिर उससे ये बोला जाता है कि तुम गे हो, तुम्हें लड़के ही पसंद आते हैं, या फिर तेरा टेस्ट अलग है, या फिर वो ऐसा है, राइट, उसको वो खुद से ऐसा नहीं हुआ है। या फिर जब हम पैदा होते हैं तो हमारे पास ये ऑप्शन नहीं होता है कि हम गे चूज़ करें या फिर लेस्बियन चूज़ करें या फिर बाइसेक्सुअल हो जाएं या फिर ट्रांसजेंडर हो जाएं, नहीं, राइट। तो वो अंदर से आती है चीज़ें, तो उसके लिए आप डिनाई नहीं कर सकते। वो ऊपर वाले ने बनाया है तो आप एक्सेप्ट करो। जैसे ऊपर वाले ने आपको बनाया है, आप स्ट्रेट हो, मैं स्ट्रेट हूँ, या फिर सामने वाला इंसान स्ट्रेट है, इन the same way वो लेस्बियन है, वो गे हैं, वो ट्रांसजेंडर है, वो बाइसेक्सुअल है, तो उन्हें एक्सेप्ट करो क्योंकि वो भी एक इंसान ही है यार, राइट। अब देखिए, नशा सबको है। अगर कोई गांजा पी रहा है और दूसरा इंसान कोई दारू पीता है, फिर आप ये नहीं कह सकते कि यार दारू पीने वाला इंसान ना वो बहुत बढ़िया है। नशा वो भी कर रहा है, नशा वो भी कर रहा है, नशा दोनों कर रहे हैं, तो there is no difference. अगर मान लो मैं हूँ या फिर कोई दूसरा इंसान है, राइट, और मैं अगर एक लड़का हूँ, मैं लड़की को चेज़ कर रहा हूँ या फिर लड़की के पीछे भाग रहा हूँ, भाग मैं भी रहा हूँ, और अगर कोई लड़का है वो भी लड़के की ओर भाग रहा है, भाग वो भी रहा है, तो जो दोनों का जो एसेंस है ना, दोनों का जो सार है, वो दोनों एक ही है कि दोनों भाग दोनों रहे हैं, दोनों चेज़ कर रहे हैं, दोनों नशा कर रहे हैं। तो you can't differentiate और या you can't make a difference in them कि यार वो अलग है वो अलग है, भाग दोनों रहे हैं, both of them are same, बस उनका टेस्ट अलग है, उनका परसेप्शन अलग है। वो ऐसा किसी ने चूज़ नहीं किया है कि यार मेरे को ना गे बना दो या फिर मेरे को लेस्बियन बनना है या फिर मेरे को ट्रांसजेंडर बनना है। कोई नहीं बनना चाहता यार। आप बताओ, आप बनना चाहते हो क्या gay, lesbian, bisexual, transgender? No, not at all. In the same way वो भी नहीं बनना चाहते थे, बट वो क्रिएशन है, वो ऊपर वाले की रचना है, तो वो जैसा है वैसा है। Just accept them as they are, accept them who they are. अगर उनके साथ आप पार्शियलिटी करते हो या फिर घृणा या फिर हेट्रेट की नज़र से देखते हो तो उन्हें भी बहुत बुरा लगता है। फिर जानते हो कैसी वाइब्रेशंस निकलती हैं कि सामने वाले इंसान से, राइट। और किसी को अगर आप एक्सेप्ट करते हो तो दुआएं निकलती है, अच्छा लगता है यार सामने वाले इंसान को। अगर आप मुझे एक्सेप्ट करते हो कि तू पतला है यार, बढ़िया है यार, अपना दोस्त है, आप एक्सेप्ट कर रहे हो। अगर मान लो मुझे आप कह रहे हो यार तू पतला है, तू तो निकल यार, तो तेरी बॉडी साडी नहीं, तू निकल, मुझे कैसा फील होगा? I feel कि यार कैसा इंसान है, मुझे एक्सेप्ट करो ना भाई जैसा मैं हूँ, राइट। तो it's all about acceptance, you know, क्या बोलना चाहिए मुझे, एक्सेप्ट करो लोगों को जैसे वो हैं। Don't expect them to be like you, बस उन्हें एक्सेप्ट करो, क्योंकि इसी की ज़रूरत है दुनिया में मेरे दोस्त, और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये लगता है कि वो आपके जैसा बन जाए सामने वाला इंसान, तो फिर आप गलत हो। और फिर आपको लगता है फिर आप कहीं ना कहीं अपनी पूरी ज़िंदगी इसी चीज़ में लगाते रहोगे कि यार मेरे को ना उसको अपने जैसा बनाना है, फिर उसको अपने जैसा बनाना है, तो फिर ये जो सोच है ना वो सही नहीं है। खुद को एक्सेप्ट करो, दूसरे जैसा हैं उन्हें वैसा एक्सेप्ट करो। वो ये जो चीज़ है ना ये डिफरेंस लाती है एक सोसाइटी में। और फिर ये जो सोच है ये एक आपके समाज को, हमारी सोसाइटी को एक अच्छी सोसाइटी बनाती है। हमारी जो भी कंट्री है इसको एक अच्छी कंट्री बनाती है, हमारा जो स्टेट है उसको एक अच्छा स्टेट बनाती है ये सोच, और ये जो वर्ल्ड है इस वर्ल्ड को अच्छा वर्ल्ड बनाती है। बस इतना ही कहना चाहता था आपसे। Thank you very much for watching this video. Stay connected, stay blessed. God bless you मेरे दोस्त। I pray for you. Bye bye, take care.